आप सब बच्चों को एक सूचना बताया जा रहा है और आज 23 मार्च है ना तो भारत सरकार का तुगलकी फर्मान जारी हुआ है कि आप सब बच्चों का बिद्याले फिर बंद किया जा रहा है क्योंकि करोना बढ़ रहा है सांतर ये कि आपका बिद्याले आज से 31 मार्च तक बिद्याले बंद रहेगा ठीक है और आप सब लोगों को बताना चाहेंगे कि यही काम पिछले साल भी हुआ था कि ये खपते के लिए लागडाउन किया जाएगा जब आपका एनुवल इक्जाम चल रहा था और तब से ले साल जब बिद्याले खुला आपने किताब कापी अपना सारा बेवस्था कर लिया तब हमारे तुगलकी फर्मान जो हमारे सरकार हैं वह आदेश कर दिये कि अब फिर जो है कि ये बिद्याले फिर बंद होगा माननी योगी आदित नात महराज जी मैं आपसे पूछना चाहत हूँ कि आप बच्चों के भविस्थ के साथ और जो प्राइवेट अध्यापक बिद्याले में पढ़ा कि अपनी रोजी रोटी कमा खा रहे हैं उनके पेट पेलात क्यों मार रहे हैं इन बच्चों के भविस्थ के साथ खिलवार क्यों कर रहे हैं ठीक है करोना अगर तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जब गोरकपुर महोस्व आप करा रहे थे तब करोना फैल नहीं रहा था जब आप के यहां पर प्रयाग राज में कुम्ब का मेला लगवा रहे थे तब करोना नहीं फैल रहा था जहां पे करोडों लोग अश्नान करने गए और अभी ह दुनियादी सिख्षा प्रारंबिक सिख्षा आप बिल्कुल बर्बात कर दिये हैं पिछले दो साल से और अब जाके फिर लागडाउन आप लगा रहे हैं तो आप से पूछना चाहेंगे कि बच्चों के भविष के साथ आप मैच क्यों खेल रहे हैं यह जितने भी बच्चे ओपना सारे बच्चों का भविष हैं और और लोग खुद नई चाहत आ है की देश बच्चा पड़ये हैं पणके लायक बनें हैं आप लोग अपना जब रैली निकालना रहेगा चुनाओ रहेगा तो कोड़या खुद्धे उयाचाई मानिक को बारा चाहिए उन लोगों ने अपनी मानता निरस्त करा दियार्के लाकट्रेंट को सब से पहले आप बर्बात कर रहाएं। मेर्ट भीत्य शीए आम उनका भाड़ा हुआ करता था, उनका भाड़ा भाड figur करे 2,600ा तो पहले से मलब खस्ता हो चुकी है तो ऐसे कंडिशन में गार्जियन करें तो क्या करें और हम अध्यापक करें तो क्या करें यह जितने भी 16-17 स्टाप हैं इन सब लोगों की रोजी रोटी चलती है इन बच्चों के और इस विद्याले के संस्था से आप लोग हमारे पेट परहार कर रहे हम लोगों के ब्यौसाय से अगर आपको लग रहा है कोरोना है थीक है बिद्याले बंद कर दीजिए तो यह भी अपने नियत को साफ करिए कि कुम्ब का जो मेला महा कुम्ब का लगवाने वाले उसको भी कैंसिल कर दीजिए और जो गोरक पूर महोस्ता और गोरक नाथ कां मेला लगवा के ड्रामा करवा रहे हैं वो भी बंद करवाईए यानि आप खुद नियम का पहले फालो करिए हम लोग निय इन सब बच्चों के माता पिता ने बच्चों कितने लोगों ने आप किताब कापी अपना सारा कंप्लीट कर लिए हो पता एक एक बच्चों की किताब कापी दो-दो हजार रुपए की आती है आप फिर लागडाउन लगा दिये इनकी पूरी पढ़ाई बरबाद हो गई आप यानि आपने एक हपते का लगाया है आपकी नियत पे तो मुझे 100% बिश्वास हई नहीं है का आप करोगे क्या आप पूरे साल पढ़ाई बरबाद करोगे हाद नीचे करिए अब ये बच्चे करेंगे क्या किताब लेकिन के गार्जियन करेंगे क्या हम लोगों ने पू पूरा सरकार का साथ दिया जितना हो सकता था सब लोगों ने साथ दिया लेकिन अब इतनी कंडिशन होने के बाद विद्याले खुलने के बाद आप लोग विद्याले बंद कर रहा है ये बहुत ही गलत कर रहा है और आपका पूलोटिकल जो फंडामेंटल जिस पे आप चल कर लिजे बिल्कुल हम लोग एक हपता नहीं पढ़ाई कराएंगे लेकिन अगर फिर साल भर का ड्रामा आपने किया तो निश्चित तोर पर याद रखिएगा कि ताना साही उतना ही अच्छा लगता है जितना ताना साह के अंत होने का समय ज्यादा दूर हो और आपका समय बि लेके जीले से लेके मैं प्रदेश लेबल तक धरने पर बैटूंगा इस बात को याद रखिएगा क्योंकि सवाल यहां सिर्फ मेरे रोजगार का नहीं यहां मेरे जितने सापाथी और जितने मेरे करमचारी लोग है और इन बच्चों के पढ़ाई का भविस का सवाल है तो हम सब लोग आपके साथ हैं अगर नहीं भागता है तो एक अप्रेल से छोड़ दीजिए हम लोगों को कोरोना होगा मरेंगे क्या करेंगे हो हम लोगों की रिस्पांसबिल्टी है आपको इतना चिंता करने जरूरत नहीं है क्योंकि करोना मलागडाउन लगाने के बाद खा अपकात है नहीं है तो मैं उम्मीद करता हूं कि एक अप्रेल के बाद आप विद्याले खोल दीजिएगा इन बच्चों के भविश के साथ आप लोग खिलवार मत करिएगा